सभी किसान भाईयों को मेरे नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर ग्यानिन प्रताप सिंग है, मैं बायर क्रॉप साइन्स लिम्टेड में छेत्री प्रबंधक हूँ, आज हम एक गाउं धरमपुर में खड़े हैं, अपने किसान भाईय के धान के खेते, इन्होंने बायर का एक उत् प्रिचे दीजेगा, मेरा नाम जब परकास भर्मा है, अपने अपने धान की रुपाई कब की थी अपने खेत में, कौन सी डेट में, 28 जून जो दो हजार तेज, और कौन-कौन से खरपत्वारों से आप अपने खेत में परेशान थे, तो आप तो अनियक हैं, लेकिन जादे मोथा से जादा परेशान थे, चलिए, तो आपको कौन सी डेट में डाला था? रुपाई के आठ दिन बाद, आठ दिन बाद, कौन सी डेट में डाला था? डाला था 6 जुलाई, 6 जुलाई को आपने डाला था, चलिए, अच्छा, काउंसी लेक्ट्व डालने के बाद में आपको क्या-क्या रिजल्ट मिले? जो सारे के सारे खर्पत्वार चले गए, संपूर्ण समाधान की तरह काउंसी लेक्ट्व ने काम किया है, तो सभी किसान बाई वो मैं थोड़ा सा दिखाना भी चाहूंगा, आपको कि जड़े यह पूर्था चली जा चुकी है इसमें, और इसके बाद में खेत में भी मैं दिखाना चाहूंगा कि कोई भी खर्पत्वार आठ तारिक को दवा पढ़ने के बाद में, आज पंद्रा तारिक है, कोई भी खर्पत्वार इसमें नहीं दिख रहा है, अब आप किसान बाईयों को यह बताईए, काउंसेल एक्ट्व प्रयोक करने के बाद अपनी फसल धा आई कि अगर आठ से दस दिन बाद परियोग करते हैं, तो इसको नब्बे ग्राम पर एकर के हिसाब से डालना है, चलिए, अच्छा आप दवा से पूर्टर संतुस्थ हैं, पूरा संतुस्थ हैं, तो सभी किसान बाईयों को क्या सला देना चाहते हैं, सभी डालें इसको इ अधान के खेत में रुपाई करने के आठ दिन के बाद में आपको नब्बे ग्राम पर एकर के हिसाब से दवा का प्रियोग करना है, ये एक प्रकार का संपूर समाधान है, इससे चोड़ी पत्ती, सकरी पत्ती और सेजिज वर्क के सारे के सारे खर्पत्वार नियंतरित होत झाल में दिन के सारे कि आ दिया है कुछा झाल में, आ कि ये खर्पत्का है, झाल में झाल में चार।